Welcome everyone, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel ias Point में। गाइस आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे और आप सभी की स्टडी भी काफ़ी अच्छे से चल रही होगी। गाइस आप सभी को मेरी तरफ से दीपावली की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएँ। आप सभी लोग ऑलवेज हैप्पी रहिए एंड अपनी फैमिली को भी हैप्पी रखिए और स्टडी भी काफ़ी अच्छे से करिए। दीपक के पवित्र ज्योति आपके और आपके परिवार को हमेशा आलोकित करती रहे। आपको क्या करना है गाइस, आज देखिए दीपावली है और आप सभी लोग काफ़ी हैप्पी होंगे, आप एंजॉय भी करिए, साथ में स्टडी पर भी ध्यान दीजिए। तो गाइस जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं, तो गाइस जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं कि हमने जो कल पढ़ा था, जो भी हमने कल डिस्कस किया था, वो गतियों के बारे में किया था कि मनुष्य किस प्रकार से गति करते हैं और जो पशु पक्षी होते हैं वो किस प्रकार से गति करते हैं और एनिमल्स किस प्रकार से गति करते हैं। तो गाइस आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि मनुष्य के शरीर की संरचना किस प्रकार से होती है और जो अन्य एनिमल्स होते हैं उन वो किस प्रकार से उनकी संरचना होती है। ठीक है, आप इस टॉपिक को अच्छे से देखेंगे, अगर कुछ भी नहीं समझ आता है आपके एक भी पॉइंट तो आप उसको कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे। चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं ना, आप लोग दीपावली अच्छे से एंजॉय करें और साथ में आप लोग स्टडी भी करें। ठीक है, तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। गाइस जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं कि हमारी जो ह्यूमन बॉडी है, ठीक है, तो क्या होता है कि इस शरीर में हड्डियाँ होती हैं, अस्थियाँ होती हैं, साथ में संधियाँ भी होती हैं। मैंने आपको क्या बताया कि हमारी बॉडी में अस्थियाँ होती हैं, हड्डियाँ होती हैं और संधियाँ भी होती हैं। ठीक है, जॉइंट्स। तो जॉइंट्स में क्या होता है कि मांसपेशियाँ भी होती है और इन तीनों को समन्वय, ठीक है, तो गाइस क्या होता है कि इन तीनों का जो समन्वय है, ठीक है, समन्वय ही हमारे शरीर को गति करने में क्या रहता है, गति करने में हेल्पफुल रहता है। आप इसको अच्छे से सुन-, सुनेंगे मेरे को और फिर आप क्या करेंगे, आप भी फिर अच्छे से आप इसको बोल के देखेंगे ताकि क्या होगा, आपका रिवीजन होता चला जाएगा ना, तो काफ़ी बेटर रहेगा। जैसे मैंने कहा कि मनुष्य पैरों की सहायता से गति करते हैं, ठीक है, मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि मनुष्य जो होते हैं वो पैरों की सहायता से गति करते हैं, वो पैरों से चलते हैं। हमारी पूरी बॉडी में एक कंकाल का ही, मतलब जो हमारी पूरी बॉडी में क्या होता है, कंकाल का ही स्ट्रक्चर है, मतलब बनावट है, अस्थियों का एक स्ट्रक्चर है, आ, इसे आपको समझना है। ठीक है, जो हमारा स्ट्रक्चर मैंने आपको बताया कि कंकाल का भी स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, जो हमारी बॉडी होती है, आप सभी लोग में भी जानते होंगे इसके बारे में।
ये अस्थियाँ हमारे शरीर को आकार देती हैं। क्या देती हैं गाइस? ये जो अस्थियाँ होती हैं हमारी बॉडी में, ये हमारी बॉडी को आकार देती हैं, एक शेप देती हैं और हमारी बॉडी को सीधा खड़ा होने में क्या रहती हैं, हेल्पफुल रहती हैं। तो गाइस ये जो अस्थियाँ होती हैं ये हमारी बॉडी को एकदम स्ट्रेट, हम जैसे कि खड़ा हो जाते हैं कहीं पे भी, तो ये अस्थियाँ हमारी बॉडी के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहती हैं। उसी प्रकार काम करती हैं जैसे हमने लास्ट लेसन में पढ़ा था पौधों को जानिए, ठीक है। आपने ये वाला लेसन मैंने आपको पढ़ाया था अच्छे से, मैं भी आपके समझ में भी आ गया होगा। पौधों में तना किस प्रकार से वर्क करता है। तो गाइस मैंने आपको बताया था कि पौधे में तना जो वर्क करता है, ठीक है, कोई भी पौधा है आप उसको लगाएंगे तब तक उसका तना मजबूत नहीं होगा तो पेड़ आगे कैसे खड़ा होगा। तो उसका तना मजबूत है तो क्या होता है, वो काफ़ी बड़ा बड़ा पेड़ हो जाता है। मैंने आपको बताया था कि जो पेड़ होते हैं वो हम लोगों से बड़े भी होते हैं, हम लोगों से छोटे भी होते हैं, ठीक है। तो उसी तरीके से इसमें हमने जो लास्ट लेसन में पढ़ा था, इसी तरीके से हम बॉडी के स्ट्रक्चर के बारे में यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। तो क्या होता है गाइस कि तना अगर नरम और कोमल होता है तो पौधे क्या अच्छे से खड़े हो पाते हैं गाइस? तो इसका आंसर होगा नहीं, क्योंकि तब वो जो तना है वो इतना कोमल है, अगर वो खड़ा होगा तो वो तो गिर जाएगा ना। तो इस वजह से क्या होगा कि वो कोमल है तो खड़ा नहीं हो पाएगा, वह जमीन पर ही रेंगने लगता है। उसी प्रकार से जो हड्डियां होती हैं वो हमें सीधा खड़ा रखती हैं। तने के रूप में अगर सीधा होंगे, ठीक है, तने के रूप में अगर हम सीधा होते हैं तो मजबूत होंगे, वृक्ष भी बिल्कुल अच्छे से खड़े हो सकेंगे। अगर हमारा तना ही मजबूत होगा गाइस तो हम क्या होगा, अच्छे से खड़े हो पाएंगे, ठीक है। अगर मैं आपको बताऊं कि फॉर एग्जाम्पल आप अपने आप से ले सकते हैं कि हमें क्या होता है कि अगर हमारी स्टडी लेवल एकदम परफेक्ट होगा तो हम किसी भी वर्क को कर सकते हैं, हम कहीं पे भी जाके जॉब कर सकते हैं, हम किसी के लिए भी कुछ भी कर सकते हैं, तब हमारा स्टडी लेवल एकदम परफेक्ट होगा तब, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आपके इसको ऐसे एग्जाम्पल से जोड़ना है ताकि हमारे माइंड में एकदम फिट हो जाए कि हाँ ये वर्क है।
क्या है?
तो गाइस उसी प्रकार क्या होता है, उसी प्रकार हड्डियां हैं, ठीक है, जो हड्डियां होती हैं वो हमें सीधा खड़ा रखने में हमारी हेल्प करती हैं एंड हमारी बॉडी को एक अच्छे से स्ट्रक्चर बनाती हैं, एक अच्छा सा हमें वो आकार देती हैं, ठीक है। आपको ये भी अच्छे से समझ लेना है, अस्थियाँ हमें आकार देती हैं और ये जो हड्डियाँ होती हैं हमारी बॉडी का स्ट्रक्चर बनाती हैं। और ये, ये क्या होगा गाइस कि हमने ये समझ लिया कि वो हमारी बॉडी के स्ट्रक्चर बनाती हैं। ये हो गया कि ह्यूमन की जो बॉडी है उसके बारे में, हाँ, बहुत ऐसे, ठीक है, मैंने आपको बताया वो हो गया ह्यूमन की बॉडी के बारे में। लेकिन अगर हम देखें अब तो बहुत ऐसे जानवर होते हैं गाइस, बहुत ऐसे एनिमल्स होते हैं जिनके पास तो हड्डियाँ नहीं होती हैं, तो फिर वो कैसे मूव करते होंगे इधर उधर, ठीक है। जिनके पास हड्डियाँ नहीं होती हैं वो कैसे मूव करते हैं एंड कैसे वो गति कर पाते होंगे।
तो आपको ये भी अच्छे से समझ लेना है। तो वो मांसपेशियों के सहारे मूव करते हैं। कैसे करते हैं गाइस? वो मांसपेशियों के सहारे मूव करते हैं। ये हड्डियाँ, मांसपेशियाँ और संधि हमें किस प्रकार से सहायता करती हैं, ये अब हमें अच्छे से समझना है। तो आपको क्या करना है गाइस, अच्छे से समझना है हर पॉइंट को, क्योंकि मन में डाउट नहीं रखना चाहिए। मैं आपसे हर वीडियो में यही बोलती हूँ कि मन में अगर हम कोई भी डाउट रखेंगे तो वो मन का मन में ही रह जाता है। तो इससे अच्छा आपको क्या करना है, अपनी हेजिटेशन को दूर करके जो भी आपके अंदर मन में डाउट होता है, ये सिर्फ वीडियो की बात मैं नहीं कर रही हूँ, आपको लाइफ में कभी भी मन में कोई डाउट नहीं रखना है। कोई भी डाउट है आप उस बंदे से जाके वो डाउट क्लियर कर लीजिए तो ज़्यादा बेटर रहेगा मेरे अकॉर्डिंग। तो चलिए स्टार्ट करते हैं गाइस हम। तो क्या होता है गाइस कि आ, हम इसको अच्छे से समझेंगे कि किस प्रकार से हम मूव कर पाते हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि हमारे शरीर का स्ट्रक्चर रेडी करती हैं, ठीक है। तो अब हम इसको समझेंगे। संधि, संधि क्या होता है और ये किस तरीके से हमारी हेल्प करता है। तो संधि उस पॉइंट को कहते हैं गाइस, संधि उस पॉइंट को कहते हैं जहां पर दो हड्डियां आकर मिलती हैं, उस पॉइंट बिंदु को हम कहते हैं संधि। आपको अच्छे से ध्यान रखना है और आपको अच्छे से मुझे सुनना है, ठीक है। और जो गाइस मांसपेशियां होती हैं आखिर वो क्या वर्क करती हैं हमारी बॉडी में, हमें अब इसके बारे में जानना है। तो मांसपेशियों में क्या होता है, संकुचन और प्रसारण होता है, होता है, ठीक है। और इस संकुचन और प्रसारण को के कारण ही जो हड्डियां होती हैं वो मूवमेंट करती हैं, ठीक है। उसके कारण ही हड्डियों का मूवमेंट होता रहता है। और अब हम गति की प्रक्रिया को डीपली जानेंगे। क्या जानेंगे गाइस? गति की प्रक्रिया को हम डीपली जानेंगे। जैसे हम लोग आगे चलने की कोशिश करते हैं, ठीक है। हम क्या करते हैं, तो हम कहीं पे जा रहे होते हैं तो हम आगे चलने की कोशिश करते हैं और हमारे पैर सामने की ओर बढ़ते हैं और जो दूसरा पैर होता है वो पीछे की ओर जाता है। यही होती है चलने की प्रक्रिया। तो आपको, आप जानते हो गाइस कि हड्डियां सीधी होती हैं और हड्डियों क्या होता है कि हड्डियों में सीधी होती हैं तब वो, तो हड्डियों में क्या होता है गाइस, जॉइंट्स होते हैं। संधियां नहीं होती तो क्या होता, ठीक है। क्या हमारी हड्डी मुड़ पाती? तो क्या हम बिना पैर को मोड़े चल पाते? आपको क्या करना है गाइस, एक तरीके से इमेजिन करके देखना है कि अगर हमारे उसमें हड्डियां नहीं होती तो हम लोग किस तरीके से चल पाते, ठीक है। तो हम लोग क्या होता कि हम लोग नहीं चल पाते। ये मुड़ने के कारण किस प्रकार से संभव हो पा रहा है, तो वो हो रहा है संधियों के कारण। आपको ध्यान रखना है, वो संधियों के कारण हो पा रहा है संभव, ठीक है। तो आपको कई में भी सारे टॉपिक अच्छे से समझ आ रहे हैं, ये आपको समझना है। तो हड्डियों जो मुड़ रही हैं वो संधियों की वजह से, ठीक है।
तो गाइस हमें क्या करना है, हमें अच्छे से समझना है कि जो हड्डियाँ हैं वो मुड़ रही हैं। क्यों मुड़ रही हैं? संधियों की वजह से वो मुड़ रही हैं। तो उनका जो मुड़ना हो पा रहा है वो संधियों की वजह से हो रहा है, ये भी आपको अच्छे से ध्यान रखना है। अब हम देखेंगे मांसपेशियां। मांसपेशियां आखिर क्या होती हैं? उसमें संकुचन और प्रसारण दोनों हो रहे हैं, ठीक है। तो आप उसको क्या करना है, जिसकी वजह से एनर्जी संचित होती जा रही है, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, जो एनर्जी है वो संचित होती जा रही है। उन मांसपेशियों में हड्डी पीछे की ओर आती है तो संकुचन होता है, अगर सामने की ओर जाती है तो उसमें क्या होता है, प्रसरण होता है। इस तरह से हमारी बॉडी वर्क कर रही है। क्या कर रही है गाइस? इस तरीके से हमारी बॉडी वर्क कर रही है, हमारी बॉडी में मूवमेंट हो रहा है। एंड क्या हो रहा है गाइस, ऐसे बहुत सारे एनिमल्स भी होते हैं, जैसे कि गाय है, भैंस है, ठीक है, आप काउ को ले सकते हैं। एंड जिनकी बॉडी क्या होता है, जैसे, जैसे क्या क्या होता है कि हड्डियों का स्ट्रक्चर होता है, तो उसी तरीके से इसमें मांसपेशियां संधि भी होती हैं। आपको ये भी अच्छे से ध्यान रखना है। मे बी आपके पॉइंट अच्छे से क्लियर हो गए हैं एंड आप अपने मन में कोई भी डाउट नहीं रखेंगे, और कोई भी डाउट है तो आप उसके बारे में मुझसे डिस्कस करेंगे पहले। लेकिन आपको क्या करना है, कुछ भी डाउट आप उसको क्लियर करिए, लेकिन जो स्टडी है और जो पॉइंट है आपको, आप सारे पॉइंटों को इतना अच्छे से क्लियर करिए कि अगर मैं आपसे कुछ भी पूछूं तो आपको अच्छे से वो सारा लर्न होना चाहिए, ठीक है। आपको ऐसा नहीं है कि रट्टाफिकेशन करना है, आपको उसको समझना है। समझ के आप किसी भी चीज़ को करते हैं तो काफ़ी बेटर रहता है। <coughs> सॉरी गाइस, तो गाइस आज की वीडियो हमारी यहीं फिनिश होती है। एंड आप सभी लोगों को दीपावली की फिर से हार्दिक शुभकामनाएं, और दीपावली आप लोग एंजॉय करें, साथ में अपनी स्टडी को भी कंटिन्यू करते रहिए। एंड अगर गाइस आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो आप इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड कमेंट करिए, बट अपने मन में कोई भी डाउट नहीं रखिए, ठीक है। Thank you so much guys, bye bye. अब हम लोग मिलते हैं आपसे कल, बाय बाय।